हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Prabhat Trading Service में। दोस्तों आज की वीडियो में हम RELIANCE इंडस्ट्री की ANALYSIS करने वाले हैं। क्यों करने वाले हैं? क्योंकि देखिए आज RELIANCE इंडस्ट्री ने अपना क्वार्टरली अपना क्वार्टर थ्री का रिजल्ट पोस्ट किया है, राइट। तो आज की वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेक श्योर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए हम पहले ले लेते हैं ओवरऑल व्यू कि RELIANCE इंडस्ट्री ने क्या ओवरऑल नंबर्स पेश किए हैं। तो हम आ चुके हैं RELIANCE इंडस्ट्री के नंबर्स पे। देख आप देख सकते हैं RELIANCE इंडस्ट्री ने तेरह पॉइंट पाँच परसेंट का जंप किया है क्वार्टर थ्री के नेट प्रॉफिट में, राइट, ईयर ऑन ईयर। मतलब देखो प्रॉफिट बहुत बढ़िया है, लेकिन the most important thing is G R M. G R M G R M nine point two पर बैरल आए हैं, तो ये थोड़ा सा कम है पिछले क्वार्टर से। थोड़ा सा और डीपली बात करते हैं। देखिए RELIANCE इंडस्ट्री का क्वार्टरली प्रॉफिट कितना है, ग्यारह हजार छह सौ चालीस crore, right, on consolidated basis, right. कितना जंप है ईयर ऑन ईयर, तेरह पॉइंट फाइव परसेंट, साढ़े तेरह परसेंट का जंप किया है, ठीक है। अब देखिए दो चीज कम आई है, ठीक है, RELIANCE इंडस्ट्री के रिजल्ट में। एक तो क्या कहते हैं जी आर एम और दूसरा रेवेन्यू, राइट, जो मेन चीजें जो अफेक्ट करती हैं <laughs> STOCK को। तो देखो रेवेन्यू क्या आया है, कम आया है, डिक्रीज आया है वन पॉइंट फोर परसेंट, जो कि है एक लाख अड़सठ हजार करोड़। मतलब ये इस बार का कह लीजिए रेवेन्यू आया है, जो कि पिछले क्वार्टर से थोड़ा सा कम है, वन पॉइंट सिक्स परसेंट। अभी जो देखिए जो पिवट है हमारा वो इंक्रीज हुआ है nine point six percent, right, जो कि है छब्बीस हजार अट्ठासी करोड़, राइट। अच्छा बात करें हमारा देखो cash profit of Reliance during the quarter increase by ten point seven percent, जो कि अठारह हजार पाँच सौ ग्यारह करोड़। और देखो बात करें अगर अर्निंग पर शेयर की, ई पी एस की, तो वो हुआ है अठारह पॉइंट चार, मतलब जो कि सिक्स पॉइंट वन परसेंट से अप है ईयर ऑन ईयर, राइट। तो ये भी अच्छी बात है। बात करें एबिटा की, राइट, एबिटा भी हमारा मेन होता है। एबिटा क्या आया है दोस्तों, एबिटा हमारा बढ़ के आया है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिख रखा है कि EBITDA of retail business grew like sixty two point three percent year on year to twenty seven hundred twenty seven crore. और देखिए डिजिटल सर्विस का एबिटा कितना आया है, five thousand eight thirty three crore है। अच्छा बात करें जी आर एम की, that means gross refining margin, तो ये देखो नाइन पॉइंट टू बैरल आया है। पिछले क्वार्टर कितना था, मैंने आपको पिछले क्वार्टर भी बताया था कि पिछली क्वार्टर अच्छा रिजल्ट, अच्छा जी आर एम आने का संभावना है, लेकिन इस बार नहीं आया है, ज़ीरो पॉइंट टू बैरल से थोड़ा सा कम आया है। अगर हम बात करें देखो रिलायंस जियो के नंबर्स की, तो देखो रिलायंस जियो के जो नंबर्स हैं वो इंक्रीज हुए हैं, रेवेन्यू इंक्रीज हुआ है अट्ठाईस पॉइंट दो परसेंट से, जो कि है सोलह हज़ार पाँच सौ सत्रह करोड़। सब्सक्राइबर देखो, देखिए मेन जो चीज़ है सब्सक्राइबर बेस बढ़ा है, राइट, और दो तीन सौ सत्तर मिलियन एडअप किए हैं। अगर बात करें नेट प्रॉफिट की तो देखो नेट प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है कितने से, sixty three point one percent से, राइट। तो ये है हमारा रिलायंस इंडस्ट्री का ओवरऑल रिजल्ट। देखिए मेरे हिसाब से रिजल्ट ठीक ठाक है, उतने बढ़िया भी नहीं है। हाँ प्रॉफिट ठीक है, लेकिन प्रॉफिट को थोड़ा सा रोक सकता है। क्या रोक सकता है? जी आर एम रोक सकता है और रेवेन्यू के नंबर्स रोक सकते हैं। तो ओवरऑल रिजल्ट ठीक ठाक है, ठीक है। <laughs> अच्छा, अब हम डायरेक्ट चलते हैं, हम समझते हैं मेन चीज की चार्ट पे हमें क्या करना है, ठीक है। हम आ चुके हैं रिलायंस इंडस्ट्री के चार्ट पे। देखिए रिलायंस इंडस्ट्री जो प्रीवियस जो गिरा था, जो पहले गिरा था कितना, सोलह सौ सोलह से वो सपोर्ट लिया था उसने पंद्रह सौ के आसपास। क्योंकि जैसा कि हम आप जैसा कि हमने आपको बताया था, जो प्रीवियस सपोर्ट होता, जो प्रीवियस रेजिस्टेंस होता है, ठीक है, जो प्रीवियस रेजिस्टेंस होता है वो बाद में सपोर्ट बन जाता है, राइट। तो प्रीवियस सपोर्ट हमारा कितना, प्रीवियस रेजिस्टेंस हमारा कितना था, ये था पंद्रह सौ के आसपास था, और अब हमारा ये सपोर्ट बन चुका है। आप देख रहे हैं यहाँ पे सपोर्ट कितनी बार लिया है, एक बार, दो बार, तीन बार, लग, लगभग चार बार इस लेवल पे इस लेवल पे इसने सपोर्ट लिया है, right. That means it is a very critical level and it is a very strong level for the Reliance. अब देखिए अगर हम बात करें कि रिलायंस क्या कर सकता है मंडे के सेशन में, देखो रिलायंस ने आधी मूव दे दी है, कहां से, पंद्रह सौ तीस से पंद्रह सौ पचासी। मेरी बात समझ रहे हैं आप? हाँ, अब जो बंदा यहाँ पे एंटर करता है उसके लिए रिस्क टू रिवॉर्ड अच्छा नहीं होगा, फेवरेबल नहीं होगा, <coughs> राइट। अब आप अगर यहाँ पे एंटर करते हैं तो आपका स्टॉप लॉस थोड़ा सा आपको डीप रखना पड़ेगा, राइट, टाइट रखना पड़ेगा। अब देखिए रिलायंस पिछली बार डबल सपोर्ट डबल टॉप लेके यहाँ पे गिरा था रिलायंस, है कि नहीं? अगर आप देखो, अगर आपको रिलायंस को बाय करना है तो आप कर सकते हैं डिप में, जब तक रिलायंस पंद्रह सौ तीस के ऊपर रहे, ठीक है, पंद्रह सौ तीस के ऊपर। अच्छा, और देखो यदि हम बात करें टारगेट की, तो देखो हमारा टारगेट क्या होगा, ये होगा सोलह सौ सत्रह का हमारा फिर से एक बार यहाँ पे टारगेट होगा। क्यों? क्योंकि देखो रिलायंस यहाँ पे एक बार अटेम्प्ट करेगा, फिर से यहाँ पे रेंज बनाएगा, राइट। अब देखिए क्या होगा यहाँ पे। <clears throat> अब यदि रिलायंस ने सोलह सौ सोलह के ऊपर, ठीक है, सोलह सौ सोलह के ऊपर दो से चार कैंडल, दो से तीन कैंडल डेली की कंटिन्यूसली क्लोज कर दी, तो मैं आपको बता दूं रिलायंस में सोलह सौ सत्तर के लेवल आ जाएंगे फॉर श्योर, राइट। हाँ, अब देखो ये लेवल आने के लिए कितना, सोलह सौ सत्रह या सोलह सौ सोलह के ऊपर, इस लाइन के ऊपर कैंडल क्लोज करनी पड़ेगी डेली की, हम्म तभी ये इतना लेवल जाएगा, तभी सोलह सौ सत्तर का हाई लगाएगा। हम्म अच्छा, अब सोलह सौ सत्तर पे हमें क्या करना चाहिए दोस्तों? सोलह सौ सत्तर पे हमें आंख बंद करके RELIANCE को बेच देना है, क्योंकि देखो अभी RELIANCE आप कह सकते हो कि ओवरबॉट हो चुका है। हाँ, थोड़ा बहुत रिजल्ट के चक्कर में थोड़ा बहुत ऊपर चला भी जाएगा, ठीक है, क्योंकि मोमेंटम में है अभी, है कि नहीं, जैसा कि आपने जैसा कि आपने आज देखा तो। लेकिन अब वही है कि सोलह सौ पचास सत्तर के आसपास, इवन सोलह सौ पचास पे चले जाए आप, वहां पे निकल जाइएगा अपना PROFIT लेके। हम्म जो लोग इन्वेस्टर हैं आप थोड़ा सतर्क हो जाइए सोलह सौ पचास के आसपास, सोलह सौ साठ के आसपास, हम्म क्योंकि इवन सोलह सौ के आसपास भी, क्योंकि RELIANCE सोलह सौ पचास साठ से ज़्यादा नहीं बढ़ने वाला फॉर श्योर, क्योंकि ये ओवरबॉट सिचुएशन में आ चुका है। हम्म अब क्या होगा, अब यहाँ पे थोड़ा सा एक डीप करेक्शन देखने को मिलेगा, तब ये फिर से बढ़ेगा। <laughs> दोस्तों वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करते रहिएगा और जो भी नए आने हो सब्सक्राइब करते रहिएगा हमारे चैनल को। अब देखिए, अगर ये जो लेवल है, ये जो पंद्रह सौ का लेवल है, अगर ये टूट जाता है इन केस, तो क्या होगा, RELIANCE में अच्छी खासी करेक्शन हमें देखने को मिलेगी चौदह सौ के लेवल तक, ठीक है। ये हमारा क्या है, टारगेट होगा, लेकिन ये ये टूटना चाहिए तभी होगा, जो कि हाल फिलहाल अभी मुमकिन नहीं है। अभी क्या है, अभी सोलह सौ सत्तर का लेवल आ सकता है RELIANCE में, वहां पे आप निकल जाइएगा, क्योंकि वहां पे बड़े लोग इसमें क्या करेंगे, बिकवाली करेंगे, वहां पे ये INVESTMENT के लिए बढ़िया नहीं होगा, राइट। अगर आपको RELIANCE को लेना है तो आप चौदह सौ के आसपास आप RELIANCE को देखिएगा, ठीक है। देखो हमने देखिए हमने आपको जो पहला टारगेट है सोलह सौ सत्रह का क्यों बताया, क्योंकि इस लेवल के ऊपर इसने दो बार रेजिस्टेंस ले चुका है, तो इस बार भी हमेशा ये एक सौ एक परसेंट ट्राई करेगा, यहाँ पे एक बार थोड़ा पॉज लेगा। ऑलराइट, सो दोस्तों यही है RELIANCE के like overall result and overall chart analysis. काफ़ी मैंने आपको अच्छे तरीके से समझा दिया है, ठीक है। बाकी आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह कर लीजिएगा, आपको लेना है कि नहीं लेना है, ठीक है। देखिए मेरा अभी इसमें कोई INVESTMENT का राय नहीं है अभी के लिए, क्योंकि अभी ये ओवरबॉट हो चुका है मेरे नज़रिए से। हम्म हाँ, यहाँ से सौ रुपया चला जाएगा, लेकिन सौ रुपया का बस गुंजाइश है इसमें। हम्म तो वही है कि अभी INVESTMENT के लिए नहीं है ना, मैं आपको बोल रहा हूं, मैंने आपको प्रीवियस बोला था बारह सौ के आसपास। सो दोस्तों that is it for today. I hope आपको अच्छी लगी होगी वीडियो। और दोस्तों कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए हमारी वीडियो कैसी लगती है। Till then, good night, take.